America ने एक बार फिर विदेशी छात्रों के लिए मुश्किलें खड़ी कर दी हैं। America ने इस बार कहा है कि अगर दाखिला लेने वाले विदेशी स्टूडेंट्स की क्लासेज ऑनलाइन चल रही हैं तो America ऐसे स्टूडेंट्स को ना वीज़ा देगा और ना ही उन्हें अपने देश में घुसने देगा। America के इस ऐलान से उन हजारों भारतीय छात्रों की उम्मीदों को झटका लगा है जो चालू सत्र में पढ़ाई के लिए America जाने की तैयारी कर रहे थे। हाल ही में America ने कहा था कि अगर अमेरिकी इंस्टीट्यूशंस में पढ़ाई ऑनलाइन की गई है तो विदेशी छात्रों का वीज़ा रद्द करके उन्हें उनके देश वापस भेजा जाएगा। मगर Harvard और MIT समेत बड़े दिग्गज संस्थानों के विरोध के चलते ये फैसला वापस ले लिया गया था। अब एक बार फिर अमेरिकी कॉलेजों में नोटिस जारी कर US immigration and customs enforcement ने कहा है कि 9 मार्च के बाद रजिस्ट्रेशन कराने वाले विदेशी स्टूडेंट्स अगर online classes का विकल्प चुनते हैं तो उन्हें वीज़ा नहीं मिलेगा। हालांकि फिलहाल America में रहकर online classes ले रहे विदेशी छात्रों पर इस फैसले का असर नहीं पड़ेगा। America में विश्वविद्यालयों के एक संगठन अमेरिकन काउंसिल ऑफ एजुकेशन ने इस फैसले पर निराशा जाहिर की है। संगठन के वाइस प्रेसिडेंट ब्रैड फर्न्सवर्थ ने कहा कि नई गाइडलाइंस निराश करने वाली है। आंकड़े बताते हैं कि America में पढ़ने वाले विदेशी छात्रों की सबसे ज्यादा संख्या चीनी और भारतीयों की होती है। इस फैसले का असर चीन और भारत के छात्रों पर दिखने लगा है। इस साल दिल्ली विश्वविद्यालय में दाखिले के लिए रिकॉर्ड अर्जी आई है। आंकड़ों के मुताबिक इस साल दिल्ली यूनिवर्सिटी में कुल चार लाख छियासठ हजार बच्चे दाखिले के लिए रजिस्टर कर चुके हैं, जो कि पिछले साल के मुकाबले पचास हजार ज्यादा है। दिल्ली विश्वविद्यालय ने रजिस्ट्रेशन की तारीख भी 18 जुलाई से बढ़ाकर 31 जुलाई कर दी है। Bureau report, GoNews.